नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। दोस्तों, हम आपको बता दें कि लॉकडाउन को लेकर कुछ बड़ी खबरें आ रही है। इसी के साथ ही केंद्र सरकार है और राज्य सरकारों से भी कुछ बड़ी खबरें निकल कर आ रही है। एक एक करके आपको सभी के बारे में पूरी जानकारी देंगे। उससे पहले आपसे छोटा सा निवेदन है कि लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास वाले घंटे के बटन को ज़रूर दबा लें ताकि आने वाले वीडियो की आपको सबसे पहले सूचना मिल सके। आज की पहली ताजा बड़ी खबर रेलवे विभाग ने तीस जून तक के लिए बुक किए गए सभी टिकटों को कैंसिल कर दिया है। हाँ दोस्तों, मैं आपको बता दें कि रेलवे ने उन यात्रियों के लिए रिफंड नियमों के बारे में जानकारी दी है, जिन्हें स्पेशल ट्रेनों में यात्रा से पहले स्क्रीनिंग के पहले ट्रेवल के लिए अनफिट पाया जाता है। ऐसी स्थिति में यात्रियों को फुल रिफंड मिल सकेगा। रेल मंत्रालय ने पहले से बुक किए गए टिकटों को रद्द करने और उसके रिफंड को लेकर गाइडलाइन जारी की है। रेलवे विभाग ने वह सभी टिकट कैंसिल कर दिए हैं, जो इक्कीस मार्च के बाद बुक कराई गई हैं। अगली ताज़ा बड़ी खबर आ रही है, भारतीय रेलवे ने लॉकडाउन में चलाई जा रही स्पेशल ट्रेनों के लिए नए नियम जारी किए हैं। इसके मुताबिक स्पेशल ट्रेन से सफ़र करने वाले यात्रियों को अपनी पूरी जानकारी देनी होगी। इसके लिए ट्रेन में टीटी हर यात्री की डिटेल लिखेगा। इसके लिए रेलवे ने एक सीट जारी की है। इस सीट में टीटी को यात्री का नाम, पता, मोबाइल नंबर है और कहां जा रही हैं, ऐसी सारी जानकारी कागज़ पर लिखनी है। रेलवे ये लिस्ट संबंधित राज्यों को देगी ताकि जो यात्री वहां पहुंचे उनकी जानकारी तुरंत राज्य को दी जाए। अगली ताज़ा बड़ी खबर आर्थिक पैकेज पर केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन आज एक बार फिर से फ्रेंच वार्ता करने वाली है। वित्त मंत्री आर्थिक पैकेज की दूसरी किस्त की जानकारी देगी। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार आज कृषि, श्रम सुधार, ऑटोमोबाइल सेक्टर के लिए बड़ी घोषणाएँ की जा सकती है। अगली ताज़ा बड़ी खबर आ रही है, सत्रह मई को लॉकडाउन का तीसरा चरण खत्म हो जाएगा। साथ ही अठारह मई से लॉकडाउन चार की शुरुआत होगी। अठारह मई से पहले लॉकडाउन चार की पूरी गाइडलाइन जारी होगी। प्रधानमंत्री narendra modi ने कहा कि 18 मई के बाद लॉकडाउन नए रंग रूप में जारी रहेगा, लेकिन इस बार लॉकडाउन कई मायनों में अलग होगा, नए नियमों वाला होगा। उन्होंने कहा कि 18 मई से पहले लॉकडाउन चार को लेकर जानकारी साझा की जाएगी, यानी कि 18 मई से पहले लॉकडाउन चार की पूरी गाइडलाइन जारी कर दी जाएगी। आपको बता दें कि लॉकडाउन के करीब 50 दिन पूरे होने वाले हैं, लेकिन अब सरकार धीरे धीरे ज़िंदगी को सामान्य पटरी पर लाने की कोशिश कर रही है। 18 मई से बहुत सी चीज़ों में बदलाव होगा। इस बात का संकेत PM Modi ने अपने भाषण में भी दिया था। अगली ताज़ा बड़ी खबर विश्व स्वास्थ्य संगठन के आपात परिस्थिति संबंधी प्रमुख ने कहा कि ये अनुमान लगाना असंभव है कि कोरोना वायरस वैश्विक महामारी पर कब तक नियंत्रण पाया जा सकेगा। डॉक्टर माइकल रयान ने बुधवार को एक संवाददाता सम्मेलन में कहा कि संभवतः ये वायरस कभी न जाए। उन्होंने कहा कि कोविड उन्नीस से संक्रमित लोगों की संख्या अभी तक कम है। उन्होंने कहा कि अगर इसी प्रकार से चलता रहा तो आने वाले दिनों में ये संख्या दोगुनी हो जाएगी। अगली ताजा बड़ी खबर आ रही है, दुनिया में कोरोना वायरस से अब तक चौवालीस लाख अट्ठाईस हजार दो सौ छत्तीस लोग संक्रमित हो चुके हैं। सोलह लाख सत्तावन हजार नौ सौ पाँच लोग ठीक भी हो चुके हैं। वहीं पूरी दुनिया में मौत का आंकड़ा तीन लाख के करीब हो गया है। अमेरिका में सबसे ज्यादा पिचासी हजार लोगों की जान जा चुकी है। इसके बाद ब्रिटेन में तैतीस हजार लोग जान गंवा चुके हैं। अगली ताजा बड़ी खबर आ रही है भारतीय मौसम विभाग से, इस बार समय से पहले आ रहा है मानसून है, दिल्ली में तेईस जून तक देगा दस्तक है। हाँ दोस्तों, मैं आपको बता दें कि भारतीय मौसम विभाग ने मानसून को लेकर एक बड़ा ऐलान किया है। आईएमडी के मुताबिक अंडमान सागर है और अंडमान निकोबार आइलैंड पर मानसून है इस बार जल्दी आने की संभावना है। विभागीय जानकारी के मुताबिक इस बार अंडमान निकोबार में 16 मई तक मानसून पहुंच जाएगा, जबकि दिल्ली में मानसून है तेईस जून तक आने की सूचना है। दूसरी ओर देश की आर्थिक राजधानी मुंबई और कोलकाता में मानसून है दस और ग्यारह जून के बीच पहुंचेगा। चेन्नई में एक से चार जून तक इसके पहुंचने की संभावना है। महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, ओडिशा, झारखंड, बिहार और उत्तर प्रदेश में मानसून सामान्य तारीखों की तुलना में तीन से सात दिनों की देरी से आएगा। आपको बता दें कि चार महीने का दक्षिणी पश्चिमी मानसून सामान्यतः एक जून को केरल से शुरू होता है। इसकी शुरुआत भारत में मानसून सीजन एक जून से तीस सितंबर तक होता है। चलिए दोस्तों, अब बात कर लेते हैं आज के मौसम के बारे में। भारतीय मौसम विभाग ने कहा है कि पंद्रह मई को तेज बारिश हो सकती है। उत्तर भारत के कुछ क्षेत्रों में आने वाले चौबीस घंटों में तेज बारिश होगी। दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, उत्तरी राजस्थान, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के कुछ क्षेत्रों में बूंदाबांदी देखने को मिल सकती है।